अब हम करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 13.1 का क्वेश्चन नंबर 12 ऑनवर्ड्स। हमने 11 तक कर लिया, आपको पता ही होगा, तो शुरू करेंगे। Assume that each born child is equally likely to be a boy or a girl. Assume करिए कि जो हर बच्चा जो बॉर्न होता है वो या तो लड़का हो सकता है या तो लड़की हो सकती है। अगर किसी फैमिली में दो चिल्ड्रन हैं तो क्या कंडीशनल probability होगी कि दोनों गर्ल्स हो, गिवन दो कंडीशन है, तो दो अलग अलग सेपरेट क्वेश्चन है वो। फर्स्ट वाले पार्ट के लिए सॉल्व करते हैं। अज्यूम करते हैं कि एक जो लड़की, जो probability that both are girls is the event A. What is the condition probability that both are girls, both are girls, तो इवेंट ए है बोथ आर गर्ल्स। इसका मतलब देखिए क्या केसेस हो सकते थे, केस समझिए। पहली लड़की होती, दूसरी भी लड़की होती, इसे आप हेड टेल की तरह समझ सकते हैं, ठीक है। तो वो मैंने बताया था दो हेड दो टेल टाइप का, तो वैसा भी आप समझ सकते हैं। तो अच्छा, ये केस हो सकता है G one G two, G one G one हो गया, फिर बी वन हो गया। अच्छा, लेकिन इसमें तो और भी कॉम्बिनेशन है क्योंकि पहली लड़की है और नहीं बी टू लिखेंगे फिर बी वन नहीं लिख सकते, सॉरी, क्योंकि सेकंड वाला केस में हमने लड़का लिया हुआ है। अच्छा, बी वन, बी वन के केस में क्या होगा, बी वन बी टू, सही बात है। और इसी तरह से हमें क्या हो सकता है कि पहला लड़का हो जाए और दूसरी लड़की हो, यही चार केस है। इसको ऐसे समझिए कि पहली लड़की है, दूसरी भी लड़की होती है तो जी वन जी टू, पहली लड़की है दूसरा लड़का होता है तो बी टू वाला लड़का है, बी वन पहले लड़का होता है फिर लड़का हो जाता है दूसरा भी तो बी टू है, पहले लड़का है फिर लड़की है तो जी टू है। अब वो कह रहा है क्या probability है कि वो दोनों गर्ल्स हो, तो इसके होने की probability होगी वन बाय फोर। क्यों? क्योंकि दोनों लड़कियां हो उसमें सिर्फ एक ही केस एग्जिस्ट करता है G one G two out of four different cases, तो वन बाय फोर या four different outcomes. If a family has two children, ठीक है, given that the youngest is a girl, तो बी इवेंट कहलाएगा इस केस में बेटा, फर्स्ट वाले क्वेश्चन के केस में बी इवेंट है youngest is girl, youngest is a girl. अब हमको ये समझना है कि अगर यंगेस्ट एक लड़की है, अगर यंगेस्ट एक लड़की है तो इसका मतलब पहली लड़की तो बड़ी होती है, छोटी लड़की दूसरी वाली है, तो कौन कौन से केसेस आएंगे जो बी सेट में होंगे? वो होंगे G one G two, youngest जो है वो लड़की है अभी भी है, और या फिर बी वन जी टू, यही दो केस हैं जिसमें छोटी लड़की हो सकती है। पहले वाले केस में लड़की बड़ी भी हो सकती है लेकिन यंगेस्ट एक गर्ल है, ये इस पर कुछ कहा नहीं गया था। और तो इसका मतलब यहाँ से probability जो आएगी इस इवेंट की होने की वो होगी टू बाई फोर और वन बाई टू।
आपको ए सेट भी बता देता हूं मैं। ए सेट जो होगा वो होगा G one G two only, क्योंकि दोनों लड़कियों का सिर्फ जी वन जी टू था। तो अगर हम ए इंटरसेक्शन बी सेट निकालते तो वो क्या होता? ए इवेंट कहता है दोनों लड़कियां हो, बी इवेंट कहता है कि छोटी लड़की हो, बड़ा बड़ी लड़की भी हो सकती है, बड़ा लड़का भी हो सकता है। तो उसमें G one G two common एक एलिमेंट है दोनों सेट का, यानी कि probability कि ए इंटरसेक्शन बी एग्जिस्ट करे it is one by four. Again यहां से हमें निकालना है गिवन कि ये लड़की छोटी हो, यानी कि probability क्या होगी कि ए इवेंट एग्जिस्ट करे लेकिन बी एग्जिस्ट कर चुका है, यानी बी अकर कर चुका है, तो इसकी होती है probability A intersection B upon probability of B. आपको अभी भी बताया मैंने ए इंटरसेक्शन बी की probability है वन बाई फोर, तो बी की क्या निकाली गई थी वन बाई टू, तो इसको सिंप्लीफाई करके आएगा टू बाई फोर जो कि होता है वन बाई टू। सिंप्लीफाई करना आपको आता है, सेकेंड और फोर्थ पोजीशन पे जो टर्म है वो कैंसिल हो जाएंगे, तो टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर बन जाएगा, बेसिकली वन बाई टू बचेगा। आ गया आंसर, बहुत ही सिंपल है। तो at least one is a girl. अच्छा, अगर ये बोला जाता है कि एटलीस्ट एक लड़की हो, इस केस में ए इवेंट तो सेम है बेटा, ए इवेंट चेंज नहीं हो रहा, वो अभी भी यही है जी वन जी टू वाला, ए इवेंट चेंज नहीं हो रहा है, बी के लिए चेंज चेंज है, एटलीस्ट वन लड़की हो, तो एटलीस्ट अगर वन लड़की हो यानी कि बी है एटलीस्ट एक तो लड़की हो, तो अगर एटलीस्ट एक लड़की होगी तो वो केस तो दो लड़कियां भी हो सकती हैं, क्योंकि कम से कम एक लड़की बोला, दो लड़कियां अलाउड है, तो इसमें क्या होगा जी वन जी टू। इसके अलावा कौन सा इवेंट है देखिए, G one B two, B one B two नहीं हो सकता क्योंकि तब दोनों लड़के हो जाएंगे, और इसमें होगा बी वन जी टू क्योंकि कम से कम एक लड़की चाहिए, तो जी वन बी टू और B one G two, G one B two और बी वन जी टू, ठीक है। ऐसा करने से जब हम probability निकालेंगे इस इवेंट बी के होने की तो वो हो जाएगी थ्री बाय फोर। और अगर हमें निकालना है ए इंटरसेक्शन बी का सेट, तो आप देखेंगे उसमें सिर्फ जी वन जी टू ही कॉमन है, यानी कि probability कि ए इंटरसेक्शन बी एग्जिस्ट करे it will be one by four, क्योंकि एक ही एलिमेंट है आउट ऑफ फोर एलिमेंट्स, या एक ही आउटकम है out of four outcome, favourable एक है। तो यानी कि probability कि ए गिवन बी अकर करे, यानी इस बार जो बी इवेंट है बेटा वो डिफरेंट है, आप इसे सी इवेंट भी कह सकते हो आप चाहो तो, ठीक है, कोई गलत नहीं होता, आप इसे कुछ भी कर दो क्योंकि हमने सेकंड पार्ट मेंशन किया हुआ है, तो आप सी भी लिख सकते हो और तब वहां पे ए इंटरसेक्शन सी आएगा। वो इवेंट के सिंबल है, आप ई भी लिख सकते हो, it doesn't matter unless you write everything, that is I am writing B is this time at least one is a girl, ठीक है, ये लिखना जरूरी है वरना कंफ्यूजन हो सकता है टीचर को। तो अब आपने यहाँ पे क्या लिखा, P A intersection B upon P of B.
और ऐसा करने से यहाँ पे आएगा one by four divided by three by four, which is this time one by three. तो probability इस बार क्या हो गई है, हम्म, three by one by three हो गई है, पिछली बार थी वन बाई टू। तो इस तरीके से क्वेश्चन होते हैं। नेक्स्ट करते हैं। An instructor has a question bank consisting of 300 easy true false question. तो आप कैटेगरी समझिए, एक तो ट्रू फॉल्स क्वेश्चन की कैटेगरी है, और क्या है, ट्रू फॉल्स है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी है। अच्छा, तो दो तरीके हैं। अच्छा, इसमें इजी है, एक टेबल टाइप का बना लेंगे तो बहुत इजी हो जाएगा। इजी ट्रू एंड फॉल्स कितने हैं, 300 है। अच्छा, उसके अलावा इसमें डिफिकल्ट भी है, डिफिकल्ट भी है, डिफिकल्ट 200 है, 500 इजी एमसीक्यू है, 500 इजी एमसीक्यू है, एंड 400 डिफिकल्ट है, 400 डिफिकल्ट है। इजीली समझ में आ गया? हाँ, इजी, इजीली समझ में आ गया, ठीक है। If a question is selected at random from the question bank, अगर कोई क्वेश्चन सेलेक्ट किया जाता है रैंडमली उस क्वेश्चन बैंक से, क्या probability है कि वो एक इजी क्वेश्चन होगा गिवन, रुक जाइए, इसको मैं पढ़ने का तरीका आपको समझा चुका हूं। ये एक probability एक इवेंट होता है, गिवन that जो है वो आपका कंडीशनल probability के लिए बताता है, और ये जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो, ये एक दूसरा इवेंट होता है। ऐसे आपको डिकोड करना है क्वेश्चन को, ठीक है। तो एक इवेंट ए जो है वो मेरा इजी क्वेश्चन का है, एक मेरा इवेंट बी है जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का है। इन दोनों इवेंट के लिए मैं क्वेश्चन को सॉल्व करता हूं, बाद में ए इंटरसेक्शन बी का सेट निकाल लूंगा और उससे probability उसकी, और उसके बाद ए गिवन बी के लिए, क्योंकि गिवन बोला गया है। बस इस तरीके से सोचिएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले क्या करेंगे हम, हम लिखेंगे एक इवेंट ए क्या है, इजी क्वेश्चन हो। अब वो कुछ भी हो सकता है बेटा, वो ये भी हो सकता है कि वो एमसीक्यू हो, वो ये भी हो सकता है वो ट्रू फॉल्स हो। तो टोटल आपको अगर probability निकालनी है कि इजी क्वेश्चन आए, तो मैं एक क्वेश्चन पिक कर रहा हूं, I am picking one question and I want easy question. If a question is selected from the question bank, what is the probability that it will be an easy question? How many easy questions are there? 300 plus 500. What are the total number of questions? तो मैं यहाँ पे टोटल निकाल लेता हूँ। Total questions are 300 plus 200 plus 500 plus 400. Obviously चारों टाइप के क्वेश्चंस का सम होगा, टोटल क्वेश्चन हो जाएंगे नाइन, सॉरी फाइव, टेन, फोर्टीन, तो 1400, ठीक है, ठीक है। तो यहां से आपको मिल गए 1400 क्वेश्चन, तो ये आपके हो गए 1400 क्वेश्चन। तो टोटल कितना हो गया probability बेटा, 800 by 1400 which is two by seven, no four by seven, zero zero cancel हो जाएगा, फोर टू फोर जाए टू सेवन फोर्टीन, तो फोर बाई सेवन। तो the probability for easy question to come is four by seven. अच्छा, what is the probability I get an MCQ type of question? तो it's an M, it's a MCQ, so B is MCQ question, MCQ type.
अच्छा, तो इसके एग्जिस्टेंस के लिए आपको पता है कितने एमसीक्यू क्वेश्चन है। इसका कोई मतलब नहीं है कि वो इजी है कि नहीं, इट्स अ सेपरेट इवेंट। मैं इसे दो अलग-अलग इवेंट के लिए तरह से देख रहा हूं, बाद में इनका इंटरसेक्शन और सब निकालूंगा, ठीक है। तो probability that event B exist, आप चाहो तो निकाल सकते हो, वैसे निकाल लेते हैं क्योंकि एक ही नहीं निकालनी थी, मैं एक्चुअली ये एक्स्ट्रा स्टेप सॉल्व कर रहा हूँ, I should not do this, पर मैं आपको समझा रहा हूँ तो I am in the flow, I am telling you everything, है ना, क्योंकि मैं एक्चुअली सॉल्व कर लेता हूँ, बाद में जाके देखता हूँ कि क्या जरूरत पड़ेगी पी ए या पी बी की। तो ठीक है, आपको ये नहीं लिखोगे इस स्टेप को तो भी चलेगा, लेकिन समझ लोगे तो अच्छा रहेगा। अच्छा, पी ऑफ बी, तो बी क्या है, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन है। कितने एमसीक्यू है बेटा, 500 प्लस 400, 900 एमसीक्यू है। ये दोनों टाइप एमसीक्यूज के लिए, करेक्ट। ये पूरी रो जो है ये एमसीक्यू की रो है, है ना। तो देखिए ये आपके पास हो गया 500 प्लस 400, 900 एमसीक्यू है। तो what is the probability, just a minute, तो probability will be 900 by 1400, 900 by 1400 will be 9 by 14। अब मुझे निकालना है A intersection B की probability. Now A intersection B is nothing but it says that कि मुझे ये बोला जाए कि वो एक इजी क्वेश्चन हो और वो एमसीक्यू भी हो, तो इजी एंड एमसीक्यू दोनों हो, एंड की, एंड की फीलिंग है ये। तो इजी एंड एमसीक्यू हो, तो एमसीक्यू भी हो और इजी भी हो, तो ऐसे 500 क्वेश्चन है आउट ऑफ 1400 बेटा, तो ये हो गया 5 बाई 14, ठीक है। तो क्या हमें probability पता करनी है कि मैंने एक क्वेश्चन सेलेक्ट किया, वो इजी है, गिवन कि वो पहले मल्टीपल चॉइस आ चुका था, तो गिवन कि वो मल्टीपल चॉइस हो चुका था, गिवन कि बी टाइप का इवेंट एग्जिस्ट कर चुका है, क्या probability होगी कि ए इवेंट एग्जिस्ट करेगा। That is it will be an easy MCQ, it will be easy now. MCQ तो मेरे पास आ गए, मेरे पास सारे 900 एमसीक्यू आ गए, उस 900 में मुझे पता करना है कितने इजी हैं, डायरेक्टली बता सकते थे आप 500 बाय 900, that is 5 by 9 होगा आंसर, क्योंकि टोटल एमसीक्यू कितने 900, उसमें से इजी कितने 500, तो 500 बाय 900 एक लाइन का आंसर था। बिना कंडीशनल probability के फॉर्मूले के कर रहा हूं मैं, जरूरत नहीं है मुझे इस फॉर्मूले की, लेकिन मैं आपको समझाना चाह रहा हूं हर बार, हर बार ये मैं पिछले बार क्वेश्चन 1 से सॉल्व करते हुए आ रहा हूं और हर बार बोलता आया हूं कि जब आपको बोला जाए आप डायरेक्टली भी सॉल्व कर सकते हो अगर आपने बिल्कुल क्लैरिटी से अपने सेट को लिखा है। आपको पता है एमसीक्यू टोटल कितने हैं 900, उसमें से कितने ईजी है 500। तो ये अगर मैं किसी टेंथ के बच्चे को भी दे दूं ना probability के लिए कि बेटा बताओ कि कितने, कि क्या probability होगी कि वो इजी क्वेश्चन हो, तो बोलेगा सर 500 इजी है डिवाइडेड बाय टोटल कितने एमसीक्यू है मेरे पास 900, तो 5 बाय 9 होना चाहिए था, जो कि होगा। कैसे देखिए, अब जब आप इसको लिखते हो तो आप लिखते हो probability A intersection B upon probability of the event B. Now probability of A intersection B is 5 by 14 and for the event B it is 9 by 14.
आ गया, फोर्टीन फोर्टीन कैंसिल हो गया, क्या आंसर आया फाइव बाई नाइन। इतना तामझाम किया तब जाके आया, लेकिन जो कि जो दो लाइन में आ सकता था, इसी क्वेश्चन के दो लाइन से आ सकता था, लेकिन नहीं कर सकते क्योंकि एनसीईआरटी चाहता है कि आप इस फॉर्मूले को लगाएँ। पर आप होशियार हो, अगर ये एमसीक्यू में आ रहा है क्वेश्चन, <laughs> मतलब एमसीक्यू ये है, मतलब क्वेश्चन एमसीक्यू में आता है, मतलब इस तरह के क्वेश्चन में ऑप्शन दिए हैं, तो आप बस ये वाला तरीका लगाइएगा जो मैंने अब तक बताया, कोई कंडीशनल probability ना मत लगाइएगा वहां पे, टाइम वेस्टेज है, जस्ट यूज दिस, ओके, एक लाइन में आंसर आता है। आई होप आपको समझ में आया होगा, आई जस्ट होप सो। नहीं आया तो कमेंट में मेंशन करिएगा। Let's solve the next question. Given that the the two numbers appearing on throwing two dice are different, ये गिवन है कि जो दो नंबर अपीयर करते हैं एक डाइस को फेंकने पर वो डिफरेंट है। ओके, तो अगर मुझे ये कोई बोलता है कि जो दो नंबर है those are different numbers, okay, so those are different numbers, what they mean? They mean that they they are like one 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 two one three one four और three one three two three four. समझ रहे हो आप? मुझे नहीं पता ना कौन सा डाइस है, उसका कोई ऑर्डर तो पता नहीं है, ये तो बोला नहीं है किसी ने कि रेड डाइस और ब्लैक डाई है, ऐसा तो कुछ बोला ही नहीं है। तो given that the two numbers appearing on throwing two dice are different, ठीक है, find the probability of the event sum of the numbers in the dice is four. तो गिवन ये है बेटा। अब कई लोग बोलते होंगे कि सर आप इसे ए इवेंट नहीं ले सकते हो, मैं बेटा तब भी ले सकता हूं, पर ये गिवन के साथ आता है तो ये मेरा पी बी गिवन ए बन जाएगा इस बार। ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ है कि आप पहले वाले इवेंट को, ये गिवन वाले को ए नहीं ले सकते हो, क्योंकि ये रटा दिया जाता है। वो सोचते हैं कि ए गिवन बी ही होता है और बी ही लेना पड़ेगा इसको, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। Formula P B given A बन जाता है, ठीक है। मैं इसको ए ही लूंगा और सॉल्व करूंगा, क्योंकि मैं हमेशा यही आपको सिखाता आया हूं और वही फॉलो करूंगा। Given that the two numbers appearing on throwing two dice is different, तो एक इवेंट ए है बेटा, वो कहता है two numbers on the dice are different, ठीक है। Two numbers appearing on throwing two dice are different, what are the what are the chances? तो वन, देखिए बुद्धि लगाइए, सेम कब होगा? छह केसेस में होगा, one one two two three three four four five five six six, वो छह केस हटा दीजिए, सब डिफरेंट ही होंगे, खत्म। टोटल थर्टी सिक्स बनते हैं। जब भी दो डाइस को फेंका जाता है तो हमेशा कितने केस बनते हैं बेटा? थर्टी सिक्स केसेस बनते हैं, है ना। बता चुका हूं सिक्स की पावर एन चलता है, तो दो डाइस है तो सिक्स की पावर टू हो जाएगा। तो थर्टी सिक्स केसेस में one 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 sorry one one two two three three four four five five और सिक्स सिक्स, ये छह केस हैं जो डिफरेंट है, सही बात है। इन छह सॉरी ये छह केस है जिसमें सेम है, बाकी सब जो होंगे वो डिफरेंट के केसेस होंगे। तो ये छह केस हटा देते हैं तो थर्टी सिक्स में तो थर्टी केस हो जाएंगे।
तो probability that A exist और event A occur is thirty by thirty six, that is, आप इसे सिंप्लीफाई करना चाहते हो करो, अभी रहने देते हैं, डिवाइड बाई एट तो कुछ होगा, ठीक है। अच्छा, बी इवेंट क्या कहता है? बी इवेंट कहता है find the probability the event is sum of the numbers is four, sum of numbers on dice is four, sum four आ जाए। इसके लिए जो सेट है बी के अंदर वो आता है one three two two three one, बस और कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। अच्छा, अगर ये तीन है तो probability की बी, बी इवेंट अगर करेगा it will be three by thirty six. मैं निकाल देता हूँ हर केस में, क्योंकि मुझे नहीं पता है या बी गिवन ए बनेगा या ए गिवन बी बनेगा, मैं उसको नहीं सोचता हूँ उस समय, क्योंकि मुझे लगता है पहले क्लैरिटी आ जाए कि सबकी probability पता है मुझे। अच्छा, ए इंटरसेक्शन बी क्या होता, आप सोचिए, ए इंटरसेक्शन बी में कौन से कौन से आंसर आएंगे? वो नंबर जिनके सम भी फोर हो और वो डिफरेंट भी होने चाहिए डाइसेस पे, यानी कि दोनों डाइस पे जो नंबर आ रहा है बेटा वो डिफरेंट है, कुछ है इसका कुछ ए है तो इसका कुछ बी है, अलग अलग है, और लेकिन जब ए प्लस बी करूंगा तो फोर आना चाहिए। तो ऐसे सिर्फ दो ही नंबर है, एक है वन थ्री का पेयर और एक है थ्री वन का पेयर, क्योंकि टू और टू में दोनों सेम है। मुझे बोला था कि ए और बी इक्वल नहीं हो सकते, इसका मतलब ए इंटरसेक्शन बी जो दो सेट है, ए और बी मेरा मतलब वो नहीं है, एक्स और वाई मान लो आप, दो नंबर्स जो आ रहे हैं उनको एक्स और वाई मान लो, तो x plus y equation solve करनी है, x is not equal to y and x plus y equals to four and x and y belongs to natural numbers. Think about it, it has only two possible, two favourable type, type of thing, one is one three and the other is three one. तो इससे probability क्या आ जाती ए इंटरसेक्शन बी की, it will be two by four, oh I am so sorry, two by thirty six. अभी मैं थर्टी सिक्स रखा हूं क्योंकि मुझे पता है ये दोनों में कैंसिल हो जाएगा, क्यों टाइम वेस्ट करना अपना। अब probability मुझे निकालनी है ए गिवन बी, नहीं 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 नहीं, बोल रहा है given that the two numbers appearing, given की दोनों नंबर डिफरेंट है, गिवन की ए इवेंट एग्जिस्ट कर चुका है। हाँ आप समझे, आप मैंने जानबूझ के इसको इस तरह से सॉल्व किया। गिवन की दोनों, गिवन की जो नंबर आए हैं वो डिफरेंट हैं, गिवन जो नंबर्स हैं वो डिफरेंट हैं, यानी ए अकर कर चुका है। क्या probability है कि सम फोर होगा, क्या probability है कि सम फोर होगा, यानी बी इवेंट अकर करेगा, ठीक है। तो अब इसे करने के लिए आप क्या लिखोगे, probability इंटरसेक्शन में तो कोई फाइट नहीं है, वो तो बी इंटरसेक्शन ए लिखो या ए इंटरसेक्शन बी लिखो, आना आंसर वही होता है, लेकिन यहां पे आएगा probability ए, यही डिफरेंट था बेटा। तो ये हो जाएगा टू बाई थर्टी सिक्स और ए आएगा थर्टी बाई थर्टी सिक्स। अगर मैं आपको सॉल्व करना ही ना सिखाऊं तो मैं बेकार टीचर हूं, घटिया टीचर हूं मैं, क्योंकि मैं आपको क्यों नहीं बोल रहा था इसे कैंसिल करने के, क्योंकि मुझे पता था कि थर्टी सिक्स दोनों में है, मैं फिर टाइम वेस्ट करता, पहले यहां सिंप्लीफाई करता मुझे अच्छा लगता, लेकिन यहां सिंप्लीफाई करने में मैं टाइम वेस्ट करता, ठीक है।
वो मैं हवा वाली टीचिंग नहीं करता, ठीक है ना, हवा वाली करना पसंद है मुझे, या तो करूंगा या तो पढ़ाऊंगा ही नहीं, छोड़ दूंगा पूरा एक क्वेश्चन की भाई सब कर लेना आप अपने आप। टू बाई थर्टी, अगर ट्रिक लग रही है तो बताऊंगा, नहीं लग रही है तो बस छोड़ दूंगा वहीं पे। तो वन बाई फिफ्टीन हो जाएगा, तो probability आ जाएगी वन बाई फिफ्टीन, ठीक है, बात समझ गए। इस तरीके से हम इस तरह के क्वेश्चन को करते हैं। बड़े ध्यान से समझिएगा, मैं रिपीट नहीं करता क्योंकि मुझे पता है वीडियो देख रहे हो आप, वापस जाओ फिर से देखो, समझा चुका एक बार में पूरी एनर्जी है। Consider the experiment of throwing a die. If a multiple of 3 comes up, throw the die again, ठीक है, and if any other number comes, toss a coin. तो दो केस हो रहे हैं बेटा, एक कह रहा है कि एक डाई को फेंको, एक डाई को फेंको, यही क्वेश्चन था थंबनेल में, हाँ पता है मुझे। एक डाई को फेंको, इस डाई पर अगर 3 आ जाएगा, अगर ये डाई 3 दे दे या मल्टीपल है 6 भी दे दे, क्योंकि मल्टीपल लिखा हुआ है, तो मल्टीपल का मतलब होता है 3 का मल्टीपल है 3 और 6 9 18, पर 9 तो होता नहीं है किसी डाइस में, तो 12 भी होता है 15 भी होता है ऑब्वियसली, लेकिन क्योंकि 3 तो 6 के बाद तो कोई नंबर है नहीं, तो हम बोलेंगे 3 और 6। अच्छा, 3 और 6 के बाद मुझे ये बोला गया है कि 3 और 6 में से कुछ आ जाए तो फिर से डाई फेंको, ठीक है। लेकिन अगर 1 2 4 या 5 आए तो फिर एक कॉइन को टॉस करो, एक कॉइन को टॉस करो। अब आप सोचिए, यानी वन सैंपल स्पेस लिख रहा हूं मैं बेटा, ध्यान से समझिएगा, सैंपल स्पेस लिखना बहुत अच्छा आना चाहिए। देखिए 1 के साथ क्या क्या है, 1 के साथ हेड आ सकता था, 1 के साथ टेल आ सकता था, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि अगर 1 आता है तो मुझे सिक्का उछालना, और सिक्के में या तो हेड आता है या तो टेल आता है। 2 आएगा तो 2 के साथ हेड आएगा या 2 के साथ टेल आएगा। 3 नहीं, 3 नहीं, 3 होगा तो फिर बहुत सारे केस है, 3 होगा हाँ तो फिर मुझे फिर से डाइस फेंकना है, तो 3 के बाद 1 आ सकता है, 3 2 हो सकता है, 3 3 हो सकता है, 3 4 हो सकता है, 3 5 हो सकता है, या फिर 3 6 हो सकता है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद मैं यहां पे लिखूंगा नीचे, ठीक है। अब मुझे पता है कि 4 आएगा तो फिर हेड आ सकता है या फिर टेल आ सकता है, 5 आएगा तो फिर से वही है, हेड आ सकता है या तो टेल आ सकता है। लेकिन जब 6 होगा, बिल्कुल सही बात है, फिर 1 आ सकता है, 6 2 आ सकता है, 6 3 आ सकता है, 6 4 आ सकता है, 6 5 आ सकता है, या फिर 6 6 आ सकता है। ये है हमारा सैंपल स्पेस। बिल्कुल सैंपल स्पेस आ चुका है, क्लियर है, क्योंकि 3 और 6 पे डाइस को दोबारा फेंकना था।
Find the condition probability हो जाएगा। दो इवेंट है बेटा, फिर से मैंने बोला था हमेशा ए और बी मानेंगे, तो the coin shows a tail, that's my event A. At least one die shows a 3, that's the event B. Let's start with event A and event B properly. Coin tail दिखाता है, कॉइन क्या दिखाता है बेटा? टेल दिखाता है। इसी सैंपल स्पेस से चुनो अपना ए इवेंट को, बोलो coin shows a tail. What is the probability for the coin to show a tail? या इससे पहले सेट लिखते हैं। What is the event A? Coin shows a tail. 1 comma T में है, 2 कॉमा टी में है, बस फिर 4 कॉमा टी में है और फिर 5 कॉमा टी में है। दैट्स द 4 आउटकम्स फेवरेबल वाले जब कॉइन टेल शो करता है। Probability मैं बाद में लिख दूंगा आपकी बार, ठीक है, देख लूंगा किसकी जरूरत है। बी इवेंट क्या है? बी इवेंट है at least one die shows a 3, कम से कम एक डाई पे तो at least one die shows a 3, कम से कम एक डाई पे तो 3 आ जाए। तो यहां पे जो बी होगा वो होगा एक डाई पे 3 आ जाए, तो 3 1 से लेके पूरा चेन है, 3 1 3 2, मैं ऐसे बस शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ बेटा, 3 6, और इसके अलावा 6 3 भी होगा। ये एक एक्स्ट्रा इवेंट है क्योंकि एक डाई पे तो 3 आना चाहिए, किसी भी आ सकता है, दोनों डाई पे भी 3 आ सकता था, पर कम से कम एक डाई पे 3 आना चाहिए, तो 6 और कॉमा 3 में भी एग्जिस्ट करता है। अच्छा, अब मुझे ए इंटरसेक्शन बी निकालना है, वो क्या होगा सोच के देखो। ए इंटरसेक्शन बी होगा बेटा, टेल भी आए कॉइन पर और एक पे 3 भी आए, ऐसा कोई इवेंट है क्या? आपको लगता है जब टेल आया तो 3 आया, उस पर नहीं आया, कम से कम एक 3 आया, नहीं आया, तो ऐसा कोई इवेंट नहीं है, ये एक नल सेट है, कहानी खत्म हो जाती है। यानी कि probability कि ये इवेंट एग्जिस्ट करे ये 0 है, क्योंकि इसका नल सेट है, इसके अंदर वैल्यू ही नहीं है। अब आप सोचिए कि probability ए गिवन बी क्या होता है, यही तो निकालना था। Coin shows the tail given, तो ए गिवन बी क्या होता है? Probability A intersection B upon probability of B. Obviously this is 0, मुझे इसको कैलकुलेट ही नहीं करना, why should I waste my time, it is 0। कुछ भी हो, probability ऑफ बी मुझे पता है वैसे जितने एलिमेंट है, 7 एलिमेंट हैं, लेकिन मैं क्यों करूंगा, मेरा आंसर तो 0 है क्योंकि न्यूमरेटर 0 है। समझ गए आप बात को? कितना इजी हो गया क्वेश्चन, कितना छोटे शॉर्ट में हो गया सॉल्व। ये सब चीजें सीखो, ठीक है। बहुत सारी चीजें बताता हूँ, ट्रिक्स बताता हूँ कंप्रेस करने की ट्रिक्स बताता हूँ, साथ ही साथ क्वेश्चन को समझ के डिकोड करने की डिकोडिंग ट्रिक बताता हूँ। ऐसे नहीं सॉल्व कर देता कि सॉल्व कर दिया, अंतर है ये, ठीक है। अपनी बड़ाई नहीं कर रहा, पर मेरे बारे में कौन बताएगा, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं। अगर पी ऑफ ए की वैल्यू हाफ है, probability की बी इवेंट एग्जिस्ट करे ये 0 है, यानी कि बी एक नल सेट है।
B is a null set, तभी probability जीरो हो रही होगी उसके होने की। अरे जब कुछ है ही नहीं तो अकर क्या करेगा, तो बी एक नल सेट है, ठीक है। तो probability ए गिवन बी क्या होगा? अरे बुद्धि लगाओ, अरे बुद्धि लगाओ, A intersection B upon probability of B. थोड़ा सोचो, ए सेट कुछ होगा, कुछ सेट है, ठीक है, इट्स अ फाइनाइट सेट, कोई फाइनाइट सेट है क्योंकि तभी उसकी probability अकरेंस की वन बाय टू है। ए इंटरसेक्शन बी की probability क्या होगी? पहली बात तो ए इंटरसेक्शन बी कैसा होगा? अरे वो नल सेट होगा, क्योंकि नल का किसी भी फाइनाइट सेट के साथ इंटरसेक्शन नल सेट होता है, पढ़ाई हो ना, नल सेट का intersection with any set A और X let suppose is always null, it's a null, union नहीं ले रहे हो, इंटरसेक्शन ले रहे हो, तो नल सेट होगा। और नल सेट के होने की probability क्या होती है? जीरो होती है। इसका मतलब ये वैल्यू होगी जीरो, और बी भी दिया है जीरो, जीरो बाय जीरो कहलाता है इनडिटर्मिनेट, लिमिट से पढ़े होगे, या अनडिफाइंड या नॉट डिफाइंड, जो बोलना है बोलो। तो ये आ गया नॉट डिफाइंड यहां से, समझ गए? So the correct answer is not defined. Easy हो गया। Option number C is the answer, answer is option number C. Next करते हैं। I think it is the last question and I feel all, you know, you know me, I feel happy or happier or happiest, I'm not sure, but I feel happy, कोई भी डिग्री हो सकती है, when I solve the last problem. बहुत अच्छा लगता है और कोई बकवास नहीं, शॉर्ट क्रिस्प वीडियो, बकवास अभी हुई। If A and B are events such that P A given B is P B given A, then मैंने ये पढ़ाया था आपको, P A given B is nothing but P A intersection B upon P of B, and P B given A is nothing but P A intersection B upon probability for event A. Now these two are equal. As per the question, these two are equal, so the right side should also be equal. That is, this should be equal. अब यहां देखिए A intersection B कट जाएगा, यानी probability of B is same as probability of A, and that's the E option number D for us, कि A और B के होने की probability equal है। A is a subset of B, I'm not sure, क्या पता probability अगर करने की equal है, it can be the subset, it cannot be the subset, it's not sure, correct? तो so probability of A and probability of B have become equal, that's the option D, and it finishes off the whole exercise. That's 13.1. अगली एक्सरसाइज में मिलेंगे और आपको पता ही होगा आप JimsOrbit पे देख रहे हैं, प्लीज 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 पढ़ना शुरू करिए। Till then take care, okay.